Hello good morning दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। और आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप सभी से अपना अर्ली मॉर्निंग रूटीन और साथ में लंच लंच रूटीन भी शेयर करूँगी। तो बने रहिएगा blog में एंड तक। और अभी ना सुबह का टाइम है, बस हस्बैंड अभी जस्ट गए हैं, जिसकी वजह से ध्रुव उठ गया था। सुबह सुबह जब वो जाते हैं वो थोड़ी बहुत खटपट तो होती होती है, तो बस उसी की वजह से ना ध्रुव उठ गया है और मैं इसको दोबारा से सुला दूँगी। फीड करा दिया है मैंने और अभी ये फिर से सो जाएगा। सोने के अभी ये सोगा और पता नहीं किस टाइम कितनी देर तक ये सोगा, इसका कुछ कह नहीं सकते। आजकल जल, जल्दी उठ जा रहा है ध्रुव, क्योंकि तबीयत ठीक नहीं है ना इसकी, तो नींद भी अच्छे से नहीं आ रही है। और मुझे उठने के लिए किसी अलार्म की ज़रूरत नहीं होती, मेरा ध्रुव भी मेरा अलार्म है और उसे ना हर दो घंटे में फीड चाहिए होता है, तो सुबह जल्दी भी उठा देता है और कभी लेट भी हो जाती हूँ। लेकिन जब से यूट्यूब पे काम करने लगी हूँ तब से तो लेट होने का सवाल ही नहीं है। पाँच बजे तो आँख खुली जाती है और कभी-कभी तो इससे पहले भी उठ जाती उठ जाती हूँ मैं। और हस्बैंड कई बार कहते भी हैं कि इतनी जल्दी उठ के तुम करती क्या हो, तो मैं अपना वीडियो एडिट वगैरह कर लेती हूँ, उन्हें पता भी नहीं चलता है, क्योंकि दिन में ये सब काम ना ध्रुव नहीं करने देता है, ये बहुत ज़्यादा ध्यान से काम करने वाले होते हैं। और सुबह को जैसे ही मैं फेस वॉश करती हूँ वॉश बेसिन पे या फिर ब्रश करती हूँ, उसके साथ साथ ही वॉश बेसिन को भी क्लीन कर देती हूँ, हल्का सा सर्फ लगा के या फिर हल्के से पानी से या किसी भी चीज़ ब्रश वगैरह की सहायता से। और अभी मैं आ गई हूँ सीधा रूम में, तो यहाँ पे ना धूल अक्सर रहती है हमारे ड्रेसिंग जो है मेरा, और चीज़ें ना कभी-कभी हमें ध्यान में नहीं आती हैं। ड्रेसिंग हो गया, टेबल्स हो गई, बेड्स की किनारियाँ हो गई, दरवाजे हो गए, ये चीज़ों पे इतनी जल्दी धूल जमा हो जाती है और इन चीज़ों को ना हम डेली साफ़ ही नहीं कर पाते हैं। लेकिन जब हम इन्हें गौर से देखते हैं ना, बाहर से जब कोई इंसान हमारे घर में एंटर होता है तो उसकी हर छोटी से छोटी चीज़ पे निगाह जाती है और हमारे घर में रहते हुए भी हम अपनी चीज़ों को नहीं देख पाते। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है कि घर में ना छोटी से छोटी चीज़ को आप इस टाइम पे देख के उसे क्लीन कर सकते हो और आपका घर पूरा हाइजीन रहेगा, एकदम क्लीन रहेगा बहुत ही अच्छे से, और आपको बिल्कुल भी माइंड पे प्रेशर नहीं होगा, क्योंकि अभी मैं बिल्कुल फ्री हूँ देखिए, और बाबू सो रहा है। तो यहाँ पे जितनी भी कवर्ड है ना सभी को देखिए, जो लोहे वाली कवर्ड है इसको मैंने हल्के गीले पानी से साफ़ किया है क्योंकि इसकी गंदगी साफ़ नहीं हो रही थी। और साथ में जो कवर्ड है उसको भी मैंने कपड़े से साफ़ कर दिया है। और जो डस्टिंग का कपड़ा होता है वो मैं अलग रखती हूँ, पोछे का कपड़ा बिल्कुल अलग रखती हूँ।
और अभी मैं आ गई हूँ बाहर वाले बरामदे में, तो यहाँ पे जितने भी डोर हैं सभी को देखिए अच्छे से मैंने सूखे कपड़े से साफ़ कर लिया है, क्योंकि ये किनारियाँ होती हैं ना, इन पे हमारी निगाह नहीं जाती है, लेकिन धूल बहुत होती है और ये धूल ही हमें गंद मतलब हमें बीमार कर देती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे जीवाणु कीटाणु ऐसे होते हैं ना जो हमारी सांस के ज़रिए हमारे बॉडी में एंटर कर जाते हैं। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा धूल को अपने घर से बिल्कुल दूर रखना चाहिए। और सुबह के पानी में हमेशा मैं फ़िनाइल डाल के ही पोछा लगाती हूँ, और जिस दिन फ़िनाइल नहीं होता है मेरे पास तो मैं नमक डाल लेती हूँ। और नमक तो डेली डालती ही डालती हूँ, बस वीरवार को छोड़ के। नमक डालना बहुत शुभ माना जाता है। जब हम पोछा नमक डाल के लगाते हैं तो हमारे घर में पॉजिटिविटी बनी रहती है, निगेटिव ऊर्जाएँ हमेशा दूर रहती हैं और कोई भी गलत चीज़ हमारे माइंड में नहीं आती है। बहुत ही अच्छा रहता है। वास्तुशास्त्र में भी इसको बहुत ही अच्छा महत्व दिया गया है कि आप सुबह के पानी में नमक डाल के घर में पोछा लगाएंगे तो बहुत सी चीज़ें आपके घर में सही हो जाएंगी। और अभी मैं आ गई हूँ किचन में, तो रात को वैसे मैं किचन पूरा क्लीन करके ही सोती हूँ, लेकिन रात को ना चूल्हा थोड़ा सा गंदा रह गया था क्योंकि ध्रुव बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था। बच्चे जब बीमार होते हैं तो मम्मियों का सारा अटेंशन बच्चों की तरफ ही चला जाता है, घर के किसी काम में मन नहीं लगता। वैसे ही कल मेरे साथ हो रहा था, लेकिन अभी वो ठीक था तो मैंने सोचा चलो घर को अच्छे से क्लीन कर लिया जाए। तो यहाँ पे भी मैं अच्छे से देखिए सरफ लगा के, विम बार लगा के मैंने क्लीन किया है, क्योंकि हल्की फुल्की चिकनावट रहती है जहाँ पे हम खाना बनाते हैं तो। और खाना बनाने की जगह तो सबसे ज़्यादा हाइजीन रहनी बहुत ज़रूरी है। और क्लीनिंग पूरी हो चुकी है और अभी मैं जाऊंगी सीधा नहाने। उससे पहले जितने भी पैरदान हैं उनको बिछा दूंगी और साथ में जो किचन में मैंने मैट हटा दी थी वो भी सूख गया है, फर्श अच्छे से सूख गया है क्योंकि मैंने हल्का हल्का पंखा चला के रखा है सभी में, तो पोछा जल्दी सूख जाता है। और बेडरूम में भी हल्का धीमे एक पे चला के छोड़ देती हूँ ताकि पोछा जल्दी से सूख जाए। और अभी मैं आ गई हूँ सीधा नहा कर, तो ध्रुव अभी सो रहा है और मैंने उसे एक बार फीड और दे दिया था, तो बस वो पी के और सो गया है। तो सुबह सुबह की नींद जितना अच्छे से बच्चे ले लेना दिन भर उतना ही अच्छा रहता है। और इसी तरह से मैं अपने कामों को जल्दी निपटा लेती हूँ सुबह को। तो अभी मैं जाऊँगी सीधा किचन में, उससे पहले करूँगी हस्बैंड जी को कॉल कि दोपहर में खाने के लिए वो आएंगे या नहीं आएंगे। अगर आएंगे तो आप सबके साथ लंच शेयर करूँगी और नहीं आएंगे तो मैं शेयर नहीं कर पाऊँगी। तो यहाँ पे अभी मैं बस बाल बना ले रही हूँ। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है और किचन में काम करना है, तो ऐसे मैं जूड़ा ही बना लेती हूँ। और आ गई हूँ अभी सीधा पूजा करने। तो पूजा भी मैं अपना दिन भर जो भी डेली का जैसे पूजा करती हूँ वो मैंने आप सबसे कई बार शेयर की हुई है। अगर फूल वगैरह होते हैं मेरे पास तो लगा देती हूँ, नहीं तो धूप दीप से ही मैं ज़्यादातर डेली पूजा करती हूँ। और भोग में जो भी मैं सुबह को बनाती हूँ उसी में से मैं अपना भोग लगा देती हूँ। जैसे लाइक खीर खीर बनाती हूँ ध्रुव के लिए या हलवा बनाती हूँ या फिर कुछ भी नहीं होता है तो बतासे का ही भोग लगा देती हूँ। तो फ़िलहाल मैंने रख दिया है अभी दूध गर्म करने और यहाँ मैं हस्बैंड को कर रही थी कॉल, तो मैंने उनसे पूछा कि आप आ रहे हो दोपहर को खाना खाने या नहीं, तो उन्होंने कहा कि आ भी सकता हूँ और नहीं भी आ सकता हूँ। तो चलो खाना बना लेते हैं, अगर आएंगे तो ठीक है और नहीं आएंगे तो फिर अब फ्रिज तो है ही, तो मेरी आधी मुश्किल तो हल हो जाती है फ्रिज को देख के ही। तो खाना तो बनाना ही है, नहीं तो शाम को परेशानी होगी। तो यहाँ पे अभी मैंने दूध रख दिया था ना बॉईल करने के लिए, तो वो उबल गया था और अभी निकलने ही वाला था जस्ट, तो बस आके अभी देखा है मैंने। और अभी मैं बस सुबह सुबह ही लग गई हूँ अपने काम पे, क्योंकि ध्रुव सोया हुआ है तो ये मेरे लिए गोल्डन टाइम है काम निपटाने के लिए। तो मैंने ना अभी हल्का सा देखिए मंदिर के पर्दे को थोड़ा सा ढक दिया है क्योंकि दिया जल रहा है अंदर। और यहाँ पे मैं छील ले रही हूँ अभी आलू, और आज मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ बहुत ही मज़ेदार सी आलू मटर पनीर की रेसिपी। साथ में कुछ चीज़ें भी आप सबके साथ शेयर करूँगी जो आपको काम आने वाली हैं। और खाना तो हर कोई बना ही लेता है, लेकिन खाने का जो टेस्ट है ना वो बहुत ज़रूरी होता है कि हम खाने में स्वाद कैसे लाएं। देखने में खाना जितना अच्छा लगता है ना उतना ही अच्छा खाने में भी लगे तो बहुत बहुत मज़ा आ जाता है खाने वाले को भी और देखने वाले को भी, और साथ साथ में आप सबको भी बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहता है मेरे blog में अच्छी अच्छी रेसिपीज़ का। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने बनाया है ध्रुव के लिए हलवा, और मंदिर में भी भोग लग जाएगा, सुबह सुबह का टाइम है तो। और मुझे एक, एक सिस्टर का कमेंट आया था, पता नहीं वो भैया हैं या सिस्टर हैं, और उन्होंने कहा था कि आप लड्डू गोपाल को पोशाक पहना के रखिएगा, आपने पोशाक नहीं पहनाई हुई है। तो जो लड्डू गोपाल की लड्डू गोपाल जी जो है ना मंदिर में, वो बहुत छोटे हैं, उनको मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं इतनी छोटी पोशाक कहाँ से लाऊं। वैसे अगर हो सकता है मैं खुद से ही बना के उन्हें पहना दूँ। और अभी ना मैं यहाँ पे देखिए तैयारी मैंने कर ली है, थोड़ा सा लहसुन, ग्रीन चिली और इसमें प्याज वगैरह कट करके डाल दिया है और पीस लूँगी। उससे पहले भोग लगा दूँगी मंदिर में। और ध्रुव भी उठ गया है, देखिए आ गई हूँ मैं सीधा बाहर ध्रुव के लिए नाश्ता लेकर। तो ध्रुव जैसे ही उठ जाता है उसको पहले ब्रश कराती हूँ, तो ब्रश करता नहीं है लेकिन ऐसे ही बस थोड़ा थोड़ा करना अभी सीख रहा है। और साथ में मैं भी अपना शेक ले रही हूँ यहाँ पे। तो सुबह को जैसे नाश्ता नहीं हो पाता है मेरा तो मैं शेक ले लेती हूँ और ये पानी में लेती हूँ मैं, तो काफ़ी अच्छा रहता है और काफ़ी टाइम तक इससे भूख भी नहीं लगती है। तो महिलाओं के लिए बहुत अच्छी चीज़ होती है ये। और अभी मैं आ गई हूँ सीधा किचन में, ध्रुव चला गया है खेलने के लिए नीचे, तो अपना नाश्ता करके वो चला गया है और मैं बिल्कुल फ्री हो गई हूँ अभी ध्रुव की तरफ से। और अभी वो काफ़ी बेटर भी है, तबीयत उसकी ठीक होने लगी है अभी धीरे धीरे।
तो वो खेलने चला गया है तो मुझे ये मिल गया टाइम बहुत अच्छा सा रेसिपी बनाने का और आप सबके साथ बातें करने का। तो यहाँ पे मैंने दो शिमला मिर्च ले लिए हैं और काट लिए दो आलू छोटे छोटे स्लाइसेस में और शिमला मिर्च को भी अंदर से सारा बीज निकाल दिया है देखिए मैंने। और इसको मैं हल्के ऐसे ऐसे टुकड़ों में, चक्कूटे से टुकड़ों में चॉप कर लिया है मैंने। और साथ में कुछ यहाँ पे ले लिए थे मैंने आलू और इनको अच्छे से वॉश कर लिया है और अब लगा लूँगी तड़का। तो यहाँ पे जो लहसुन अदरक का पेस्ट था सबसे पहले वो डाल दिया है मैंने और उससे पहले डाल दिए थे कुछ खड़े मसाले, बड़ा इलायची, जावित्री और जो भी मेरे पास थे वही मैंने डाला है। और यहाँ चॉप कर लूँगी पनीर। तो पनीर ये रात को ही लेकर आए थे और बहुत टाइम से खाया भी नहीं था पनीर, तो मैंने कहा चलो ले आए हैं तो रेसिपी ही बना लूँगी। और नहीं तो वैसे इन्हें रेसिपी कम पसंद है, भुज्जी या फिर पराठा पनीर का या पकौड़े, ये इस तरह की चीज़ें बहुत खाते हैं, लेकिन पनीर की सब्ज़ी बहुत कम खाते हैं। तो आज कुछ इन्हीं के स्टाइल में बनाऊंगी ताकि इनको पसंद आए। तो शिमला मिर्च वाला पनीर इनको काफ़ी पसंद आता है। तो देखिए मसाले सारे भुन गए थे और मैंने इसमें टमाटर भी डाल दिया था, टमाटर का पेस्ट भी भून दिया था अच्छे से। उसके बाद मैंने इसमें गरम मसाला, paneer masala और धनिया मसाला और साथ में रेड चिली, हल्दी पाउडर सभी को डाल के ना अच्छे से भून लिया है। और साथ में ऐड की थी थोड़ी सी मलाई। तो रिकॉर्ड नहीं हो पाया वीडियो, पता नहीं फ़ोन को अचानक से क्या हो जाता है, इतना हैंग हो जाता है कि वीडियो शूट ही नहीं होती। तो यहाँ पे मैंने उसके बाद डाल दिया था देखिए मसाले को अच्छे से भूनने के बाद शिमला मिर्च, मटर और आलू को तीनों को एक साथ ऐड करके और पाँच मिनट कुक किया था धीमी आंच पे, ताकि हल्का सा सौटे हो जाए, आलू गल जाए हल्का सा। उसके बाद ऐड किया था ये पनीर। और इस पनीर को ना भूनने की ज़रूरत नहीं होती, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो इसको मैंने ऐसे ही ऐड कर दिया था और बहुत टेस्टी लगता है ये पनीर इस तरह से खाने में। और थोड़ा थोड़ा डाल दूंगी इसमें पानी, तो गर्म पानी ऐड करूंगी। गर्म पानी ऐड करने से कुकिंग प्रोसेस नहीं रुकेगा, रेसिपी जल्दी बन जाएगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। ऊपर से मैंने ऐड कर दिया है इसमें थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च, ताकि कलर बहुत बढ़िया आ जाए सब्ज़ी का। और अभी मैं लगा रही हूँ यहाँ पे कुलचे के लिए डो। तो आज बनाऊंगी कुलचे और आप सबके साथ देखिए मैं अच्छे से शेयर नहीं कर पाती हूँ यहाँ पे कुलचे की रेसिपी। तो मैंने इसमें दो हिस्सा मैदा और एक हिस्सा ली थी सूजी, उसके बाद उसको गूँथ के रख दिया है। और दही जितनी खट्टी हो ना उतना ही अच्छा बनेगा आपका कुलचा। फ़िलहाल यहाँ बन गई है सब्जी और मैदे के डो को मैंने रख दिया था लगा के गर्म पानी के ऊपर, ताकि जल्दी से अच्छा हो जाए। वो जितना ज़्यादा रेस्ट लेगा उतना ही अच्छा जल्दी हो जाता है।
और सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है, बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी बनी है। तब तक यहाँ थोड़ा सा बनाऊंगी रायता। तो ऑनियन चॉप कर लिया है, थोड़ा सा कुकुम्बर और डाल दूंगी इसमें ये दही। और दही खट्टी है इसलिए बहुत थोड़ा बनाऊंगी क्योंकि ये नहीं खाते हैं खट्टा रायता, तो मैं सिर्फ अपने लिए ही बना रही हूँ। तो इसमें मैंने थोड़ा सा ज़ीरा, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और हींग डाल दिया है।
और थोड़ा सा रेड चिली और नमक डाल के उसको रख दिया है। और अभी बना ले रही हूँ कुलचा। कुलचा बनाना बहुत ही आसान है, बस हल्का सा ऑयल लगाना है आपको हाथों पे। उसके बाद कोई भी रिंग वगैरह होती है ना तो मैं उसको निकाल देती हूँ ताकि कुलचा फटे ना। और पानी के हाथ की रोटियाँ बनाती हूँ तब भी मैं ऐसे ही करती हूँ। तो यहाँ पे कुलचे के एक साइड में मैंने पानी लगा दिया है और इसको डाल दूँगी अभी तवे पे, और दूसरी साइड पलटूँगी नहीं इसे बिल्कुल भी, आँच पे बस तवे तवा को ना ऐसे ही उल्टा रख दूँगी। तो थोड़ी सी मैंने इस पर कसूरी मेथी लगा दी है ताकि टेस्ट अच्छा आए। और इसको ऐसे ही बस सेक लूँगी, बहुत जल्दी से सिक जाता है ये। एक कुलचा आपका एक दो मिनट में ही आराम से सिक जाएगा। और देखिए कितना बढ़िया करारा कुलचा सिक के तैयार हो गया है, बहुत ज़बरदस्त पका है, सॉफ्ट इतना ज़्यादा है, क्रंची भी है, अच्छा भी है। और आप चाहो तो इसको और सेक सकते हो आँच पे, तो मैं और सेक लिया है मैंने। और मैंने सिर्फ अभी दो कुलचे ही बनाए हैं क्योंकि इनको अभी निकलना है जल्दी से, तो बस लगा ले रही हूँ जल्दी जल्दी थाली और बाद में बनाऊँगी अपने लिए। और यहाँ पे मैंने दो कुलचे बना लिए हैं, थोड़ा सा साइलेट रख दिया है, तो ये खाना खा के बस चले ही जाएंगे, रुकेंगे नहीं बिल्कुल भी। तो जल्दी जल्दी में आए हैं, वो भी मैंने दोबारा से फ़ोन किया था तब ये आए थे। और ये ना यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा इस पे घी भी लगा दिया है। तो अभी गर्मी का टाइम है तो घी खा, घी की रोटी खा के हमारे यहाँ पे दोपहर को बाहर नहीं जाया जाता, इसीलिए मैंने बहुत कम लगाया है, थोड़ा सा लगा दिया है। और आज की मेरी लंच थाली आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और साथ में blog कैसा लगा है वो भी मुझे ज़रूर बताना। कुलचा बहुत सॉफ्ट बना था। तो चलिए मिलती हूँ आप सबसे कल के एक बहुत ही अच्छे से blog में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। Bye bye, tata, love you.